इतिहास के पन्नों में हमने बहुत सी प्रेम कहानिया पड़ी है लेकिन उनमें से एक प्रेम कहानी जो आज भी महबबत की मिशाल बनी हुई है वो है साहजाहा और मुम्ताज की प्रेम कहानी जिसे आगरा का ताजमेल हर पल बया करता है हाला कि सिर्फ महबबत के जोजरिये से ही नहीं बलकि बास्तुकला के नजरिये से भी ताजमेल बहुत ही अद्वुद इमारत है शायद यही बज़े है कि ताजमेल को दुनिया के साथ अजूबों में से एक माना चाता है ताज महल को लेकर जो कहानी मशूहर है वो अलग है आपको बता दे नमस्कार मैं निशा आप सबी का स्वागत है राजस्तान चौक के खास एपिसोड रहशों से भरी दुनिया में आज हम इस रहशों भरी दुनिया में बात करने वाले है काले ताज महल की आपको बता दे कि मुम्ताज मुगल बाश्या साहजाह की तीसरी भीवी थी जिन से साहजाह को सबसे ज़्यादा प्रेम था और इसे प्यार को जग जाहरी करने के लिए मुगल बाश्या साहाजाहा ने अपनी मुम्ताज की मौत के बाद उनकी याद में ताज महल बनवाया जहां पर मुम्ताज की कब्र को दपनाया गया बहीं तथ्यों के अनुसार ताज महल को बनने में लगए बाइस साल लगे थे लेकिन अगर अगर मितियास को खंगा ले तो ये बात निकल कर आती है कि शायद सहा जाहा को खूबसूरत इमारते बनाने का बहुत शौक था क्योंकि ताज महल के अलावा दिल्ली का लाल किला आगरे का किला और दिल्ली की जामा मस्जिद दिल्ली की मोती मस्जिद और आगरा की जामा मस्जिद सभी शाहजाने ही बनवाय थे और इन सभी की बास्तुकला अदबुद है हाला कि बास्तुकला और सुंदर्था के नुजरीय से ताज महल में सबसे ज़्यादा कूपसूरत माना जाता है क्योंकि इसे सफे संग्मगर के पत्थरों से बन वाया गाथा लेकिन ताज महल के बनने के बाद शाजा खुद इस महल के इतने कायल हो गए थे कि उन्होंने अपने लिए भी ऐसा ही एक महल बनवानी की इच्छा जाहिर की जहां पर उन्हें उनकी मृत्यों के बाद दपनाया जाए लेकिन साजा की ख्वाइश ये भी थी कि वो महल सफे नहीं बलकि काले पत्थरों से बना हो यानि की काला ताजमेहल काला ताजमेहल को लेकर आपने भी कई किस्से और कहानिया सुनी होंगी लेकिन असल में काला ताजमेहल का रहष क्या है और ये क्यों नहीं बन पाया इसके पीछे की बज़े बहुत कम लोग जानते हैं अब कवतादी की तथ्यों के अनुसार कहते हैं कि काले ताजमेल का जिक्र सबसे पहले यूरोपी यात्री या बाप्तिस्त तावरेनिये के लेखों में मिलता है जो साल 1665 में भारत के आगरा शहर पहुंचा था यूरोपी आत्री में अपने लेखों में काले ताजमेल का भी जिक्र करते हुए लिखा है कि साज़ा ने ताजमेल के सामने बहने वाली दरिया के दूसरी करफ अपने लिए एक मकवरा बनाना शुरू किया लेकिन इससे पहले ही साज़ा के बेटे औरंग जेम ने उन्हें कैत कर लिया हाला कि कई पुरात्व इसे केवल एक मिथक कथा बताते हैं लेकिन अगर यूरोपी आत्री के लेखों में लिखी गई बाते सच हैं तो काले ताजमेल कास्तित्व कहीं न कहीं तो पना प्रहा होता जिसे औरंग जेम ने बनने नहीं दिया काले ताजमेल से जोड़ी कहानियों के अनुसार औरंग जेम साहजा के चार वेटों में सबसे छोटा था जिसकी सत्ता के लालच में उसने अपने परिवार के ही वुरुद युद्ध कर दिया औरंग जेम ने सत्ता के लिए अपने पिता साहा जहां तक को कैद कर लिया था तो बहीं कई सालों तक उन्हें जेल में भी बंद रखा लेकिन बाई जन्वरी साल 1666 को साहा जहां की मृत्ति हो गए औरंग जेब ने भली साहा जहां को कैद कर लिया था लेकिन थे तो वो औरंग जेब के बाली थी और औरंग जेब क इसलाम के अनुसार पूरी रश्मों के साथ उनके शब को कबर में दफनाना था सब तैयारिया चल रही थी कि तब ही औरंग जेब को सहाजा की मुरत्यों से सम्मंदित बसीयत पढ़कर सुनाई गई जिसमें काले ताजमेल का भी जिक्र हुआ सहाजा के शब को बहाँ पर दफनाकिने की बात कही गई थी कि काला ताजमेल बनाने में कोई भी दिल्चस्पी नहीं थी आपको बतारे कि औरंग जेब को काला ताजमेल बनाने में कोई भी दिल्चस्पी नहीं थी जिसे साही खजाने से धनकी बरबादी होती इसके अलावा और अंग्जेव धार्मिक क्रियाओं में भी कोई दिल्चसमी नहीं रखता था जिस बज़े से इतना भब्य मकवरा बनाना उसके लिए फिजूल खर्ची थी जिस बज़े से और अंग्जेव ने इसलाम के कुछ कायदों का हवाला देते हुए सहाजवा का मकवरा ताजमेल के पास ही बनवा दिया और काले ताजमेल का राजबसियत के साथ ही दफन हो गया और अंग्जेब ने काला ताजमेल क्यों नहीं बनवाया इसकी शायद ये भी बज़ा हो सकते है कि उसने अपने बालिद के लिए नफरत उन्हें कैद करने के बाद भी खत्म नहीं हुई पर जो भी हो काला ताजमेल अगर बन जाता तो शायद एक पिता और बेटे के बीच के प्रेम को भी अमर कर जाता लेकिन काला ताजमेल नहीं बना इस तत्र ने भी लोगों के बीच कही न कहीं इस महल के रहष को जानने के जिग्यासा पैदा कर दी और लोग हमेशा के लिए इस रहच को जानने के लिए जाग रुख हो गए